दीपक जी, आपका धन्यवाद। मैं आपसे जानना चाहता हूं कि बहराइच की घटना पर विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी होने के नाते आप क्या प्रतिक्रिया रखते हैं और क्या आपको दिखता है इस घटना के पीछे?
विजय जी, मृतक के प्रति हम गहरी शोक संवेदना प्रकट करते हैं और मैं हम ऊपर वाले से ऐसी कामना करते हैं कि दुख की घड़ी भी उनको एक शक्ति प्रदान करे। देखिए, जो भी किसी भी पक्ष का हो, किसी वर्ग का हो, किसी समाज का हो, हम आपके चैनल के माध्यम से, आपके डिबेट के माध्यम से हम उन लोगों से यही अपील करना चाहते हैं कि लॉ एंड ऑर्डर, कानून व्यवस्था को सहयोग करें, कानून व्यवस्था चुस्त दुरुस्त रहो। देखिए, पूरी तरीके से ये UTTAR PRADESH सरकार की फेलोटी है, UTTAR PRADESH सरकार के प्रशासन की फेलोटी है, वहाँ के जिला प्रशासन की फेलोटी है। आपने देखा होगा किस तरीके से एक नाबालिग मासूम बच्चा गोपाल मिश्रा, जिसने अपनी जान भी गंवा दी, उसको किस तरीके से लोग उकसा रहे हैं, उसको छत पे चढ़ाने के लिए उसको प्रोवोक कर रहे हैं कि तुम जाओ चढ़ो छत पे, किस तरीके से नारेबाजी हो रही है, वहां पे डीजे बज रहा है बहुत तेज तेज। देखिए, मैं उसमें नहीं जाना चाहता, लेकिन जिस तरीके से वहां पे पुलिस की देखरेख में वो जो विसर्जन प्रोसेशन चल रहा था, वो तो पुलिस की देखरेख में होना चाहिए। जैसा कि हमारे भारतीय जनता तो पुलिस, वही मैं कहना चाह रहा हूं, जैसा कि हमारे भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता ने कहा ना कि पुलिस बहुत सजग है।
थी पुलिस तो वहां थी, जो वीडियो है उसमें पुलिस मौजूद है।
अगर पुलिस सजग रही होती तो 24 घंटे तक ये जिले में तांडव नहीं मच रहा होता। और इस चीज की गारंटी,
ये कानून व्यवस्था का मुद्दा है या सामाजिक मुद्दा है, जैसा आलोक अवस्थी जी कह रहे थे?
देखिए, ये है तो कानूनी का, वो लॉ एंड ऑर्डर का मुद्दा, लेकिन इसको भारतीय जनता पार्टी के लोग जो है इसको धार्मिक रंग देना चाहते हैं, इसमें धार्मिक उन्माद फैलाना चाहते हैं, क्योंकि ये चाहते हैं कि आप विधायक का भाषण सुन लीजिए, विधायक की बोली भाषा देख लीजिए, विधायक माइक लेकर के चिल्ला रहा है और कह रहा है जाओ तुम भी मार दो, भड़काऊ भाषण। अगर कोई देना, अगर कार्रवाई सलमान के ऊपर हो रही है या और लोगों के ऊपर हो रही है तो कार्रवाई विधायक के खिलाफ भी होनी चाहिए, जिसका इतिहास आप पता कर लीजिए। उसका एक भाई आज भी जेल में है और खुद उसके ऊपर बहुत से ऐसे चार्जेस, क्रिमिनल चार्जेस लगे हुए हैं।
ओके, अभी आलोक अवस्थी जब पहली चरण की डिबेट में मुखातिब थे तो कह रहे थे चूंकि आप लोग सैंतीस सीट जीत गए और आपके सहयोगी भी छह सीट जीत गए, इस कारण एक वर्ग विशेष का मन बढ़ा है, मन बढ़ा हुआ है, इस कारण ये घटना हुई है।
आलोक जी देखिए बहुत, आलोक जी देखिए बहुत वरिष्ठ प्रवक्ता है, ना मालूम कैसी बातें करते हैं। इनको तो ऐसा लग रहा है इन्होंने हमको सत्ता स्थानांतरित कर दिया, हमको ट्रांसफर कर दी सत्ता, लॉ एंड ऑर्डर हमारे हाथ में आ गया, कानून पुलिस प्रशासन मेरे हाथ में आ गया, हमारे जिम्मे में चल रहा है, हमारे हिसाब से चलेगा। वहां पे डिप्लॉय करने का काम Samajwadi Party का हो गया, Congress पार्टी का हो गया। वहां पे इस तरह की बात कर रहे हैं आलोक अवस्थी जी, बचकानी बातें कर रहे हैं ये। अरे इस तरीके की धार्मिक उन्माद
तो आप सबको मिलकर पहले तो ये अपील करनी चाहिए सभी पॉलिटिकल पार्टीज को कि भाई अमन चैन बना रहे, आप सबको ये काम करना चाहिए, कानून व्यवस्था कोई हाथ में ना ले।
नहीं, हम लोग ने हमने कहा, हमने भी कहा, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने भी कहा कि कानून, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने, आपने अभी उनकी बाइट आपने चलाई होगी, पहले भी आपने सुनी भी होगी उनकी बाइट, उन्होंने सबसे पहले ये कहा कि कोई कोई किसी वर्ग, किसी समाज, किसी धर्म का हो, किसी पक्ष का हो, लेकिन लॉ एंड ऑर्डर को सहयोग करने के लिए, कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए सहयोग करने चाहिए, चाहे कोई भी हो।
राइट।
लेकिन आज जिस तरीके से मैं मैं एक चीज मैं ये जरूर पूछना चाहता हूं सरकार में बैठे लोगों से, आलोक अवस्थी से मैं पूछना चाहता हूं कि क्या इस चीज की गारंटी ये लेंगे कि जिस तरीके से वहां पे माहौल बिगड़ा है, वो लोग वहां पर, अभी मैं देख रहा था आपके जो वहां पे ग्राउंड रिपोर्टर हैं अनूप जी, किस तरीके से वहां पे अपनी जान को जोखिम में डाल करके जहां पर आगजनी, जहां पर आग लगी हुई है, उन घरों में घुस करके रिपोर्टिंग कर रहे तो तो जिस तरीके का माहौल है, जिस इस चीज की गारंटी सरकार को लेनी पड़ेगी और वहां के लोगों को आश्वस्त करना पड़ेगा कि तुम्हारी जान माल को कोई खतरा नहीं है।
आलोक जी प्लीज वेट करना पड़ेगा थोड़ा। हम्म। अरे कई पत्रकार भी घायल हैं, एक तो लीडिंग चैनल का कैमरामैन को काफी ज्यादा गंभीर चोट आई हुई है। जी thank you, बहुत शुक्रिया आपका।